इक्विटी शेयर मार्केट में हमारा सबसे मेन फोकस होता है बाइंग के डिसीजन के ऊपर, उसके बाद हमारा थोड़ा बहुत फोकस हो जाता है सेलिंग के ऊपर। हमें लगता है कि हमारे पास सिर्फ दो ही डिसीजन मेकिंग है, या तो बाय करो या फिर सेल करो। पर इसी के साथ साथ एक थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है जो सबसे ज्यादा नेग्लेक्टेड होता है, वो होता है वेट एंड वॉच या फिर होल्ड करने का, पेशेंस का, शांति से शांति रखने का। पर हमें लगता है क्योंकि पिछले एक से डेढ़ साल में मार्केट ने हमें शांति का ज्यादा मौका दिया ही नहीं, हम डेली कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते हैं और एक कंपल्सिव ट्रेडर बनते जा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमें धीरे-धीरे समझना पड़ेगा कि कई बार हमें वेट एंड वॉच करना भी जरूरी हो जाता है। छोटा सा पॉइंट है, पर अगर आप अपने डिसीजन मेकिंग में तीन डिसीजन बना देंगे, बाय, सेल या वेट, तो आपकी इन्वेस्टमेंट की जर्नी काफी कंफर्टेबल हो सकती है। मेरा नाम है anant ladha, C F A, C A, C F P, L L B. अगर अभी तक आपने open for all free Telegram channel join नहीं किया, सीधा टेलीग्राम पे जाइएगा, invest Aaj For Kal सर्च करिएगा, आपको ये चैनल मिल जाएगा जिसमें दो लाख की फैमिली हमारी बहुत जल्दी होने वाली है। अगर अभी तक आप इसका पार्ट नहीं बने तो बन जाइएगा, फ्रॉड चैनल से बच के रहिएगा। शुरू करते हैं आनंद का फंडा का पहला पार्ट जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स के ऊपर नजर डालते हैं। सेंसेक्स 0.52% नेगेटिव रहा, एग्जैक्टली 60,000 के आसपास जाके क्लोजिंग मिली। निफ्टी की बात करें तो 0.56% नेगेटिव रहा, पर आज के दिन निफ्टी 17,900 के जस्ट नीचे क्लोज हुआ है, अपने 50 डे मूविंग एवरेज से सिर्फ 1% दूर है अब ये आज के दिन। बैंक निफ्टी की बात करें तो 0.69% negative, mid cap index 0.67% negative रहा। आज के दिन स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन ही आपको मिल रहा था और उस पर ही आपको फोकस करना जरूरी था। एडवांस लाइन रेशियो की बात करें तो 690 के आसपास शेयर एडवांस हुए, जिसके अगेंस्ट में 1100 से ऊपर शेयर डिक्लाइन हुए। काफी पुअर एडवांस डिक्लाइन रेशियो बोल सकते हैं। सेक्टर्स की बात करें तो हेल्थ केयर, ऑटो, उसी के साथ साथ media, consumption, PSU bank. Finally PSU bank ने थोड़ा बहुत बाउंस दिया और आईटी ने अच्छा परफॉर्म करा। जिन सेक्टर में आज सबसे ज्यादा पिटाई हुई उसमें सबसे आगे था realty, oil and gas, pharma, private bank, commodity के साथ साथ फाइनेंशियल सर्विसेज। यूएस फ्यूचर्स की बात करें तो एकदम न्यूट्रल है। अभी मार्केट में क्या हो रहा है, यूएस मार्केट्स कंपैरेटिवली काफी स्टेबल है, पर इंडियन मार्केट बेस्ड हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है। विक्स की बात करें तो 14.98 पे है, काफी कंफर्टेबल है। उसी के साथ साथ निफ्टी के मोमेंटम के ऊपर नजर डालते हैं। ओपनिंग हुई थी 17,939 की, हल्की सी गैप डाउन ओपनिंग हुई थी। मार्केट अपना हाई लगाता है 18,022 का, 18,050 एक मेजर रेजिस्टेंस है, उसी के आसपास से मार्केट पलटता है। सेकेंड हाफ में डिप आता है जो रफली मार्केट को लेके जाता है 17,879 के आसपास और क्लोजिंग होती है 17,898 की। पुअर क्लोजिंग हम बोल सकते हैं। Open for all free Telegram पे भी आपको बताने की कोशिश करी थी कि मॉर्निंग में 100 पॉइंट का डिप, उसके बाद बाउंस और उसके बाद एक्सपायरी गेम, एग्जैक्टली वैसा हमने होते हुए देखा। अब अगर इंपॉर्टेंट अपडेट्स की बात करें तो भारत डायनेमिक्स को ऑर्डर मिल चुका है 171 करोड़ के ऊपर का, जो इसके लिए पॉजिटिव हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे जिसका नाम है F I S and D I S action.
एफआईआईज और डीआईएस का आज का डेटा नहीं आया, पर अगर आज का डेटा आ जाता है तो आपकी रेफरेंस के लिए यहाँ पे पंच आउट हो जाएगा। अगर नहीं आया वीडियो एडिट होने तक तो open for all free Telegram पे अपडेट हो जाएगा। अगर हम कल के डेटा की बात करें तो ऑलमोस्ट न्यूट्रल सा था, जितना एफआईएस ने सेल किया उतना ही डीआईएस ने बाय किया। आज के दिन हमें कुछ तो सेलिंग अच्छी खासी मिलने वाली है। चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी। सबसे पहली क्वेरी आ रही है कि सपोज करते हैं हमने 650 पे कोई शेयर बाय किया, उसमें हमने 640 पे स्टॉप लॉस लगाया, पर सडन जर्क आता है मार्केट में और वो शेयर 630 पे चला जाता है, हम क्या करें? आप जीटीटी उसी के साथ साथ लिमिट ऑर्डर लगा के रखिए, ज्यादा यूजुअली दिक्कत नहीं आएगी, कभी-कभी कुछ एक्सेप्शन सिचुएशन हमें मिल सकती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी की क्वेश्चन ये है कि हमें अगर आईपीओ में अप्लाई करना है, मुझे एचएनआई में अप्लाई करना है, पर मैं एक रिटेल इन्वेस्टर हूं और मेरे पास टोटल कैपिटल है 3 से 4 लाख का, हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं? अगर आपके पास 3 टू 4 लाख या बल्कि 3-4 लाख छोड़िए, अगर आपकी कैपिटल 10, 15, 20 लाख भी है और आप विदाउट फंडिंग लगाना चाहते हैं एचएनआई में एप्लीकेशन, तो मत लगाइए। बेटर आपके लिए ये हो जाता है आप अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से एक एक लॉट में अप्लाई कीजिए, वहां पे आपकी विनिंग की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। एचएनआई का सिंपल सा गेम है, जितनी बड़ी कैपिटल हो, चाहे आपकी करोड़ में कैपिटल क्यों ना हो, अगर वो फ्री है और आप उसमें एचएनआई कोटा अप्लाई करते हैं तो आपकी सक्सेस की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो अगर आपकी कैपिटल 10 लाख 15 लाख के आसपास है तो नॉर्मल रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करना बेनिफिशियल हो जाता है। अब सबसे पहले बात करते हैं टारसन प्रोडक्ट्स के फाइनल सब्सक्रिप्शन के बारे में। क्यूआईबी 115 टाइम्स ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हुआ है, एनआईआई कैटेगरी 184 टाइम्स से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हुआ है, रिटेल कैटेगरी 10 टाइम्स से ज्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला है। इसमें अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें, टारसन प्रोडक्ट्स में ऑलमोस्ट 25% के आसपास अभी भी स्टेबल है। फाइनली बात करते हैं गो कलर्स के आईपीओ के बारे में। क्यूआईबी एनआईआई लास्ट डे पे ही आएगा, पर बहुत अच्छा सब्सक्रिप्शन आने की पूरी पूरी उम्मीद है। रिटेल कैटेगरी ऑलरेडी 12 टाइम्स ज्यादा वो सब्सक्राइब हो चुका है। मेरा पर्सनल फाइनल डिसीजन वैसे तो आपको मेन वीडियो से समझ आ गया होगा, मैं इस आईपीओ में अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से रिटेल कैटेगरी में तो अप्लाई करूंगा इसी, पर मेरे और मेरे पापा के नाम से हम अप्लाई करने वाले हैं एचएनआई कैटेगरी में। एक ऐसा आईपीओ है जिसमें मैं पर्सनली हर एक फैमिली मेंबर के नाम से कुछ ना कुछ अप्लाई करने वाला हूं। आपका क्या डिसीजन है कमेंट करके बता दीजिएगा। आज का ग्रे मार्केट प्रीमियम अगर बात करें इस आईपीओ में ऑलमोस्ट 35% के आसपास चल रहा है। आप चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पे जिसका नाम है स्टॉक्स इन फोकस। जो स्टॉक इन फोकस कल के दिन थे क्लीन साइंस, उसी के साथ साथ Dmart, अभी भी वो फोकस में रहने वाले। इवन Dmart की तो हम बात ही कर लेते हैं, आप इधर चेकआउट कर सकते हैं। कभी भी 5050 के आसपास मिले तो एक अच्छा लेवल होता है। 5135 को क्रॉस करे तो 5170 से लेके 5200 के लेवल हमें मिल सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टॉक जिसे हम Tickertape ऐप पे चेकआउट करेंगे, नाम है बिरला सॉफ्ट। अच्छा लेवल एडिशन का होता है 465 के नीचे। अगर इमीडिएटली बात करें, अगर ये 476 को क्रॉस करता है तो 480, 484 से लेके 486 के लेवल इसमें इमीडिएटली आ सकते हैं।
फाइनली एक इंपॉर्टेंट स्टॉक होने वाला है जिसके बारे में डिस्कस करते हैं, नाम है Deepak nitrite. आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं, आज ढाई परसेंट नेगेटिव रहा। कुछ क्वेश्चन अनंत ये आया कि अनंत आपने वीकली वीडियो में Deepak nitrite को शॉर्ट करने की क्यों बात करी थी? अगर आप मेंबर्स हैं और पिछले दो मेंबर्स ओनली वीडियो देखे होंगे, दोनों में हमारी Deepak nitrite को शॉर्ट करने की बात करी थी, इवन आफ्टर नोइंग कि मेरा one of the favourite share हुआ करता था। हमें कभी भी किसी भी शेयर के नाम से अटैच नहीं होना है, हमें अटैच होना है कि वो टेक्निकली क्या दिखा रहा है, उसका काम क्या है। अगर कोई ये शेयर दिखा रहा है कि उसमें वीकनेस आ सकती है, उसमें मैं शॉर्टिंग कर सकता हूं, तो आराम से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी हम ढूंढ सकते हैं। अभी बाइंग की अपॉर्चुनिटी मुझे पर्सनली Deepak nitrite में नहीं मिल रही। फाइनली हम बात करते हैं Zee एंटरटेनमेंट की। अगर ये 323 के लेवल को क्रॉस करता है तो 327 से लेकर 331 के लेवल हमें मिल सकते हैं। अगर इसमें एंट्री ट्रिगर होती है तो 318 के आसपास का स्टॉप लॉस भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट पर जिसका नाम है general market trend. Number of volume distribution days का काउंट 5 हो चुका है। एक volume distribution day next week expire होने वाला है, इसीलिए एज एन एक्सेप्शन अभी भी मार्केट अप ट्रेंड में है। पर एक और वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज के साथ अगर 50 डे मूविंग एवरेज टूटता है, सिर्फ 1% दूर है अपने मार्केट 50 डे मूविंग एवरेज के, अगर टूटता है तो general market trend immediately neutral पे आ जाएगा। बस हम वेट कर रहे हैं 50 डे मूविंग एवरेज के टूटने का। अगर वो टूटता है तो वो हमारे लिए फाइनल वार्निंग साइन हो जाएगा। चलते हैं फाइनल सेगमेंट पे जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट। सबसे पहले कॉल का highest point interest 18,000, second highest point interest 18,500 and third highest point interest 19,000 पे। मेजर रेजिस्टेंस 18,000 का होगा। कल के दिन है एक्सपायरी और 18,000 के आसपास बहुत ज्यादा हैवी कॉल राइटिंग हो रखी है। या तो मार्केट 18,000 को क्रॉस नहीं कर पाए, और अगर करना ही है जिसके चांसेस आज के दिन बहुत कम बने हुए, एक बड़े मोमेंटम के साथ करे, वरना 18,000 एक मेजर रेजिस्टेंस के जैसे काम करेगा। अगर सपोर्ट की बात करें तो पुट का हाईएस्ट पॉइंट है 17,500, सेकंड हाईएस्ट पॉइंट है 17,400 एंड थर्ड हाईएस्ट पॉइंट है 17,800 पे। इमीडिएट सपोर्ट हमें 17,750 से लेके 800 की रेंज में मिलेगा। पुट कॉल रेशियो की बात करें तो 0.85 के नीचे है, काफी ज्यादा ओवरसोल्ड हो चुका है। पर क्योंकि कल के दिन है weekly expiry, put call ratio पे ज्यादा ध्यान मत दीजिएगा। पर अगर वीकली एक्सपायरी में मार्केट अपने 50 डे मूविंग एवरेज को सस्टेन करता है तो बाद में एक बार वीकली एक्सपायरी खत्म हो जाए, बाउंस के अभी भी चांसेस बने रहेंगे और बाउंस स्ट्रॉन्ग भी आ सकता है। जिस तरीके का भी मार्केट का टेक्सचर है, अगर बाउंस को आना भी हुआ तो काफी जल्दी और काफी बड़ा भी आ सकता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। अभी ये समय जस्ट बिकॉज मार्केट में बाउंस आने के थोड़े बहुत चांसेस है, ओवर एग्रेसिव होने का नहीं है। क्वांटिटीज को कंट्रोल करना, प्रॉफिट बुकिंग हमेशा अच्छे समय में होती है, इस चीज को ध्यान रखना और अपने हिसाब से काम करना। वैसे भी अगर हम ज्यादा काम नहीं करना चाहते ना, अभी परफेक्ट टाइम है आईपीओ मार्केट में काम करने का। इतने बेहतरीन आईपीओज आ रहे हैं कि वहां पे हमारा फोकस हो सकता है।
अगर अभी तक आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा। प्राइवेट चैनल पर अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से डीमैट खुला के प्राइवेट चैनल का पार्ट बन जाइए। हो सकता है वहां पे भी कुछ हमें अपडेट देखने को मिल जाए, मतलब जो हमारा प्राइवेट चैनल का प्रोसेस है इसमें कुछ चेंजेस आ सकते हैं। अभी पुराना प्रोसेस ही एक्टिव है तो आप चाहे तो जल्दी से डीमैट खुला के प्राइवेट चैनल का पार्ट बन सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। मेंबर्स थे, लास्ट मेंबर्स ओनली वीडियो नहीं देखा तो क्या किया, जल्दी से जाके देख लीजिएगा। Happy learning and I will see you very soon.